मन्च पर विराजबान मंत्री परिशत के मेरे साथी सिमान नितिन गड़करी जी, सिरी रामिलास पास्वान जी, सिरान राधा महुन जी, डॉक्टर हर्श्वर्धन जी, दर्वेंदर प्रदान जी और यहां उपस्तित समाज के अलग-अलग शेत्र से जुड़े हुए सभी देवियों और सजरुप्त साथकियों अगस्त का ये महिना अपने आप में पवित्रता और संकल्प का बातावन डिक कराता है ये करांति का देश की आजहादी के लिए खुद को समर्पित करने बाले सेनानियों को याद करने का महिना होता है स्वतंत्रता दिवस के साथ ही इस महिने में अनेक त्योहार आते हैं जो हमारे सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन को सम्रद बराते हैं आने वाले सभी परवों के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत शुक्त पामनाई देता हूँ हमारी परंपरा में हमारे उत्सवों में हमारे त्योहारों में प्रकृती का परियावरन का बहुती उचा स्थान है आज का ये आयोजन भी प्रकृती परियावरन और आधुनी परंपरा से जुड़ा हुआ है मैं आप सभी को विश्व बायोफिल दिवस की बधाई देता हूँ सात्यों समासो करोड देश्वास को के जीवन को कैसे बहतर किया जा सके इसके लिए सरकार अनेक कदम उठा रही है लगातार प्यास कर रही है नहीं नहीं योजनाय बना रही है गाउं की अर्थिववस्था को ताकतवर बनाना गाउं के किसान की आए बढ़ाना पैट्रोल डीजल गैस का विकब तेहार करना और परियावर्ण को सुरक्षित करना यह वह हमारी सरकार की प्रात्विक्ताव में है बायो फ्यूल इन लक्षों को हासिल करने में अहम भूमी का निभाने वाला है बायो फ्यूल परियावरान और हमारी आर्थिक उन्नति के बीच तालमेल बिठाने में बड़ा सहायक बनने की शक्ति रखता है साथियो बायो फ्यूल सिर्फ विज्ञान नहीं है बलकि वो मंत्र है जो 21 सदी के भारत को और नसरे भारत को पूरे विश्वकी मानवजात को नहीं उर्जा देने वाला है बायो फ्यूल यानि फसलों से निकला इंधर फसल के अउसेश से निकला इंधर कूडे कचरे से निकलाई इंदा ये भारत के गाउं से लेकर सहर तक के जीवन को बदलने वाला है बहतर बनाने वाला है और अभी जो फिल्म दिखाई गई उसमें पुरानी कहावत को भी याद किया गया हाम के आम और गुठली के धाम बहुत पुरानी कहावत है उसका एक प्रकार्जे याद्धोनी गुरूप है बायो फ्यूवल का जादा से जादा इस्तमाल किसानों की आमद्दी को बढ़ाएगा रोजगार के नए अउसर पैदा करेगा देश का धन भी बचाएगा और परियावरन के लिए भी बरदान साबित होगा देश के लिए यह हमारे उस व्यापक विजन का हिस्सा है जहां स्वच्छता, स्वास्थ और गाउं गरीब किसान की समरुद्धी का रास्ता और मजबूत होने वाला है इसके अलावा गि हमारे अर्बन डेवलप्मेंट के आधुनिक मोडल से भी जुड़ा हुआ है शहरों में क्लीन एनर्जी के तमाम प्रयासों के बीच बायो फ्यूल एर पॉलूशन को कम करने में बहुत मददगार है साथियों यहाँ पर बहुत बड़ी संगय में हमारे किसान भाईबन आज आये हुए है और किसान का विज्ञान भून में आने आपने एक मेसेज है देश के अधिकतर हिस्सों में बारिस की स्थिती अलगल है कहीं बाढ़ है तो कहीं बारिस का इंतजार है हम लगातार उस खबरों को देख रहे हैं कहीं संतोज जनक बारिस का एक आनन भी होता है तो कहीं बारिस के आतिरेक के कारण परेशानियों से चिंता भी होती है खास करके मेरे किशान भायों बन अब तो धान समेथ खरीब की तमाम फसलों की बुआई मैं समाता हूं करीब करीब देश के हर कोनों में पूरी हो चुकी है और आपकी जानकारी में है कि सरकार में चौदा खरीब फसलों का न्यूनतम समर्थन मुल्य लागत का डेश गुणा तै किया है और जब कृष्ची की बात आती है तो स्वामिनाथन जी का नाम स्वाभाविक रुप से हमारे यां लिया जाता है और मुझे खुशी है कि अभी दो-तिन दिन पहले सिमान स्वामिनाथन जी ने एक आर्टिकल के द्वारा कृष्ची क्षेत्र में किस प्रकार से बडलाव आ रहा है सरकार के से इनिस्टिव ले रही है सरकार की नीतियां किस प्रकार से किसानों की जिंदगी में स्थाही रुप से बडलाव लानी है बड़ा विस्तार से वह एक आथोरिटी है भावत विस्तार से उन्होंने भारत सरकार की किसानों से सम्मंदि जो नीतियां हैं, योजनाएं हैं, प्रयास हैं, उसकी भरपुर सराणा किया है और आपने भी देखा, फिल्में भी देखा, खरीपी महसब में जो और फसले होती उसके साथ था, गन्ने के लिए भी हमने MSP ताई किया है, कि किसानों को लागत के उपर लगभग 80% लाब मिल सके हैं इस सीजन के गन्ने का लाबकारी मुल्य बीस रुपिये बढ़ा कर 275 रुपिये प्रती क्विंटल किया गया है इस बड़ी हुई किमत से देश के करोडों किसानों को सीधा सीधा फायदा होने वाला है इसके अतिरित गन्ने से इथेनौल बनाने के लिए सरकार जो प्रयास कर रही है उनका भी लाग किसानों को मिलना सुनिश्चित है साथियों गन्ने से इथेनौल बनाने की योजना पर जब अटल भी हर रिवाजपाई की सरकार थी उस समय काम का प्रारम हुआ था लेकिन बीते एक दशक में अब जैसा उस सरकार का हाल था हर योजनाव का भी वैसा ही हाल होता था इस प्रयास को भी अति गंभिरता से नहीं लिया गया जब 2014 में फिर से केंद्र में भारतिय जनता पार्टी और NDA की सरकार बनी तो बकाएदा एक रोड में प्यार किया गया इथे नौल ब्लेंडिंग प्रोग्रेम शुर किया गया आज देश के 25 राज्य और केंद्र सासित प्रदेशों में ये प्रोग्राम सुचारू रूप से चल रहा है बिते चार वर्षों में इथे नौल का रेकोर्ड उत्पानन किया गया है और आने वाले चार वर्षों में लगभग साड़े चार सो करोड इथे नौल का उत्पादन करने की दिशा में आज देश आगे बढ़ रहा है साथ्यों इथेनौल ने ना सिर्फ पिसानों को लाप होचाया बलकि देश का पैसा भी बचाया है इथेनौल को पैट्रोल के साथ मिक्स करने से पिछले वर्ष देश को लगभग चार हजार करोड रुपी के बराबर की विदेशी मुद्रा की बचत हुई है सरकार का लक्ष है कि अगले चार वर्ष में ये बचत करीब करीब बारा हजार करोड रुपीय तक पहुँचे इतना ही नहीं अगले चार वर्ष में गन्ने से इथेनौल बनाने भर से ही लगभग बीस हजार करोड रुपे से दिक जूटने का अनुमान है इस बचत से और गन्ने के मिले विकल्ब से गन्ना किसानों को जो बार-बार मुसिबतों को जेलना पड़ता है उसका एक स्थाही समाधान का रास्ता निकलेगा इतनौल से पैसे की बचत तो हो रही है इसके अलावा पैट्रोल से जो हानी का रग्यस दिकलती है उनमें भी कमी आने वाली है साथ यो बायो फ्यूल से जुड़े लक्स तै किये जा रहे हैं यह यहने कोई एक विश्फूल तिंग की हो बड़ी बड़ी बाते होती हो ऐसा नहीं है इस लक्ष को प्राप्त करने के लिए नीतिया बनाई जा रही है ठोश रन निती बनाई जा रही है रिस्पॉंसिबिलिटी फिक्स की जा रही है एकाउंटिबिलिटी तै की जा रही है रेग्यूलर मॉनिटरी हो रहा है टारगेट को पाने का समय बत आयोजन हो रहा है इथेनोल समय बायोफुएल के तमाम मध्यमों को विक्सित करने के लिए सरकार ने नेशनल पॉलिसी बनाई है सरकार का ये प्रयास है कि 2022 तक 10 प्रतिशत और 2030 तक यानि दो गुना 20 प्रतिशत इथेनोल पेट्रोल के साथ मिक्स करने की एक्षमता विक्सित की जा सके है बायोफुएल से सिर्फ गन्ना किसानों को तो एक विकल्प मिलेगा ही इस ते देश के हर किसान को फाइदा होने वाला है हमारे गेहूं, चावल, मक्का, आलू, सबजियां, हम सब जानते हैं अक्सर कभी मौसम की विज़र से या भंडारण के अभाव के कारण खराब हो जाती हैं, सड़ जाती हैं, बरबास हो जाती है और स्वाबा भी किसान इसको समाल के का करेगा, वो फैक देता है लेकिन अब हमने तै किया है कि इसका इस्तिमाल भी इथेनॉल बनाने के लिए किया जा रहे हैं एक और समस्या किसानों के सामने हैं, कि प्राकुरिक कारणों से फसल में कुछ कमी रह जाती है, जैसे दाग लगना, साइच छोटा होना, ऐसे अनेक कारण होते हैं, और जिसकी वज़े से उनकी फसल बिक नहीं सकती है जो ग्राहग है वो उसको पसंद नहीं करता है, नकार देता है, जो दुकांदार है भी वो भी नहीं लेता है और इसके करण मौसम की आधिय दूरी मार भी किसान को भहुत नुक्षान उठाने के लिए मजबूर करती है इथेनौल बनाने के लिए ऐसा सारा भी अनाज होता है छोटा हो, तूटा-फूटा हो, दाना कम हो, रंग ठीक न हो, ये सारी चीजे इथेनौल बनाने के लिए कामाते हैं और अगर इसमें हम योजना बद दृत्ती से जब पुन्रता को प्राप्त करेंगे तब विश्वास कर सकते हैं, ऐसे में किसानों के फसल का एक भी दाना व्यर्थ नहीं जाएगा अब कल्पना कर सकते हैं हमारे किसानों की जिन्दगी में कितनी बड़ी ताकत आएगी साथियों नेश्नल पॉलिसी में सिर्फ फसल से नहीं बलकि अब घर से निकलने वाले कूडे, खेच से निकल वाले कचरे और पशुओं के गोबर को इंधन में बदलने के लिए भी एक राष्ट से व्यापी योजना बनाई आएगा आने वाले समय में केले के छिलके जो ना सिर्फ पिसान बलकि हर घर में कचरे के रूप में आसानी से मिल जाते हैं वो भी इंधन के रूप में काम आने वाला है इसके अलावा गास और बांस से भी इथेनौर बनाये जा रहा है बांस विशेस तोर पर उत्तर पुर्वव और दूसरे आदिवासी इलाकों में अच्छी मांत्रा में पैदा होता है ऐसे में वहां की अर्थेवववस्ता के लिए ये महत्वपुन कदम होगा जो बांस की खेती करने वालों को फाइदा करेगा साथ्यों पराली भी किसानों की एक बहुत बड़ी सबस्या है और पता नहीं ना समझी के कारान समय के अब आवसे कुछ भी कहो ये पराली अपने आप में एक बहुत बड़ा मुल्यवान प्राकृतिक सोगाध है लेकिन अज्ञान वस या आदतों के कारण हम ऐसी मुल्यवान जड़ी बुट्टी को जला देते इस जमीन को नई जिन्दकी देने वाली मुल्यवान जड़ी बुट्टी हम अपनी आखों से सामने अपने हाथों से जला देते और मैं तो देख रहा हूँ पंजाब हो हर्याणों यहां के किसानन कसा ये एक नित्यकारकम होता है और ये एक बहुत बड़ी चुनाती है लेकिन मेरे किसान भाईयों को मैं बार बार समझाता हूँ कि इस पराली को जलाने के कारण जमीन की उपजाव शक्ति पर तो असर पड़ता ही है साथ में इससे निकले धुए के कारण पूरे परियावरण का को दुश्प्रभाव करता होता है और इसलिए अब पराली से इथे नौल बनाने की संभावनों पर बहुत व्यापक रुप से काम किया जा रहा है याने अब पराली भी आपको इंकम का एक्स्रोथ बन सकती है और इससे प्रदुश्ण की भी रहात मिलेगी और किसानों की अतिरिक्त आए भी होगी साथ कि अब बायो मास को बायो फ्यूल में बदलने के लिए सरकार बहुत बड़े स्तर पर निवेश कर रही हैं इंवेश्टमेंट कर रही है देश भर में दस हजार करोड रुपे की लागत से बारा आदोनिक रिफाइंटरी बनाने की यूजना है एक रिफाइंटरी से लगभग हजार पंदरा सो लोगों को रोजगार मिलने के संभावा है यानि रिफाइंटरी के संचालन से लेकर सप्लाई चेन तक लगभग देड़ लाख नवजवानों को रोजगार के नए अवसर उपलब्द होंगे इसके अलावा गोबर से इंधन बनाने की यूजना भी प्रगती पर है पिछली बजेट में आपने देखा होगा हमने योजना गोशनी गोबर धन इस गोबर धन योजना के तहरत पूरे देश के हर जिले में एक बायो गेस प्लांट लगाया जा रहा है अभी 700, 700 प्लांट बन रहे हैं लेकिन आगे इसको और विस्तार दिया जाएगा देश भर के किसानों, सेल्फिल्फ ग्रूप्स इन सब को इसमें जोड़ा जाएगा सात्यों आच, गोबर धन, वन धन, जन धन, इन योजनाओं से गरीबों, किसानों, आदिवासियों के जीवन में एक नई आर्थिक संभावनाय, आर्थिक सामर्द का एक नया बदलाव सुनिश्चित हो रहा है न सिर्फ आपकी फसल, बल्कि पशू के गोबर का, खेत के अउशेस का, गर से निकले कूडे कच्रे का, हर चीज का, उची तुप्यों हो, इस दिशा में काम हो रहा है इसके अलावा, जो जंगल में उगे पौधे और फल होते हैं, उन से होने वाली आमदनी अलग जब पतजर के मौसम में, अगर जंगलों में जाने की आदत होगी ता आपने देखा होगा एक-एक-दो-दो फीट पत्ते गीर करके पड़े होते हैं ये भी अपने आप में बहुत बड़ी कमाई का साधन बन सकता है ये वेश्ट वेल्ट का अभ्यान तो है ये, साथ में इससे स्वच्छ भारत अभ्यान को भी गति मिल रही है क्योंकि यही बेश्ट गंदगी का भी बड़ा काना है साथ्यों इस अभ्यान में हमारे वैज्ञानिक बंधों और स्टार्ट अप्स के जरिये तक्निक को सुलब कराने वाली वाओं का एक महत्पुन योगदान है मैं आज इस हवसर पर आप सभी का अभार व्यक्त करता हूँ आप बायो फ्यूल से जूड़ी तक्निक को बहतर बनाने में निरंतर प्रयास कर रहे हैं लेकिन अभी भी इस शेत्र में बहुत कुछ करने की संभावना है जैसे अनाज के अत्रिक ऐसे उत्पादों पर ध्यान दिया जाना जरूरी है जिससे अधिक गुर्वत्ता वाला और अधिक मात्रा में बायो फ्यूल पादा किया जा सके है इसके लिए स्टार्ट अप से जिड़े उद्दमियों टेक्नोलोजी से जुड़े लोगों को एक साथ मिल करके काम करना होगा मैं समझता हूँ कि हमारे इंजिनिरिंग कॉलेज हो आई टी आई पॉलिटिक की सिलेबस में बायो फ्यूल से जुड़े कोर्ष को और प्रात्विक्ता दी जानी चाहिए इसके अलावा देश भर के केविकेस क्रिशी विज्ञान केंद्रों के माध्यम से बायो फ्यूल के बारे में जादा से जादा जानकारी किसानों तक पहुचाई जानी चाहिए देश भर में लगने वाले कुर्शी मेलों में भी बायो फ्यूल को मुख्य थिम बनाकर किसानों के बीच जाग रुपता बढ़ाई जा सकते हैं साथ्यों शहरों की साब सफाई से जुड़ी सबसे बड़ी समस्या याने सॉलीड बेस्ट मैनेजमेंट सीवर के पानी द्योग से निकला पानी ऐसी तमाम चीजों से उर्जा पैदा करने के लिए नई और बहतर टेकनोलोजी लाने का प्रयास सरकार कर रही है और मुझे मैंने एक बार अख़वार में पढ़ा था किसी छोटे से नगर में नाले के पास कोई चाई का ठेला ले करके खड़ा रहता था चाई बना करके बेचता था अब कोई चाई बनाने की वात आती है तो मेरा ध्यान जारा जल्दी जाता है और वहीं पर उके एक नाली गंदी नाली जल्दी थी अब इसके दिमार में कोई विचार आया है उसने उस नाली में पाबावी के गंदी नाली होते वहां गैस भी निकलता है तो कभी दुर्गंद आती थी उसने एक छोटी सी बरतन को उल्टा करके उसमें छेट करके एक पाइप डाल दी और जो गटर से गैस निकलता था वो पाइप लाइन से उसके अपने चाय के ठेली में ले लिया और वो चाय बनाने के लिए उसी गैस का उप्योग करकर चाय बनाता था सिंपल सी टक्नोलोजी यानि कैसे उप्योग होता है वैसे चाय बालों के काम यह ज़्यादा रहता है एक बार मैं जब गुजरात में था तो मैंने देखा की हमारा कॉन्वय जा रहा था और आज एक स्कूटर पर बड़ा जो ट्रेक्टर का ट्यूब होता है पूरा अंदर स्कूटर पर इतना बड़ा ट्रेक्टर का ट्यूब कोई लेके जा रहा है तो पीछ आने माले वहीकर को डर लगता है कहीं टक्रान जाए मैं भी हरान था कि यसे कैसे ले जाता है कोई भी वेक्ति समयदार तो यही करेगा ट्यूब खाली कर देगा और चला जाएक और आगे कूट्रा बाले को पूछा भी क्या है यह कर रहे हो कि गिर जाओगे चोट लग जाएगे मार जाओगे नहीं भुले खेच जा रहा हो तो यह क्यों ले जा रहे हो तो वहले मेरे घर में जो घर के कीचन का कुडा कचला निकलता है वो और मेरे पास दो पशू है उसका जो गो गैस को इस टूब में भरता हूं और टूब लेकर के खेच जाता हूं और खेच में जाकर के उससे मेरा पानी का पंप चलाता हूं अब कलकुना कीजिए हमारे देश का किसान यानि इतना सामर्थ पड़ा हुआ है आज भी हमारे किसान गाओं के लोग कुछ न कुछ नए प्रहूप करते रहते हैं जो स्टार्ट अप की दुनिया के लोग हैं भी अगर उसमे ध्यान दे तो शायद जो कभी बड़ी-बड़ी कॉलेजिट से नहीं मिलता है वो खेच मे किसान की सोच में से मिल सकता है और इन सब को समेट करके हम चीजों को आगे बढ़ाना चाहते हैं आज बी थी की एक योजना एक व्यापट योजना पर काम किया जा रहा है बी थी याने बायो मास बायो फ्यूल से और बायो एनरजी की तरफ देश बढ़ रहा है इथे नौल के हतिरिक आच कच्रे से CNG यानि बायो CNG बनाने का भी तेज़क्यति से काम चल रहा है देश की ट्रांस्पोर्ट बवस्ता में CNG के इस्थमाल को बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि पैक्ट्रोल डिजल से होने वाले प्रदूसर्ण से बचा जा सके फिलहाल हम CNG विदेश से आयात करते हैं अब बायो CNG से विदेशोपन दिरफरता को कम करने के प्रयास की जा रहा है इसके लिए अभी तक देश भर में पौने दोसों से अधिक प्लांट लगाए जा चुके हैं वो दिन दूर नहीं जब शहरों के साथ साथ गावों में भी CNG से गाडिया चलने ल आस्टिक का सामार रबर के तायर ऐसी तमाम चीजें जो उप्योग के बात एक अपने आप में बहुत बड़ी समश्या बन जाती है इनका इस्तवाल सडक बनाने में किया जा रहा है तहीं और वहीं जो दूसरा कच्रा घर से निकलता है उसका भी सडकों के निर्मान में कैसे उप्योग हो इसकी संभावनाय तलासी जा रही है मैंने अभी एक आफ्रिकन कंट्रीज की गरीब लोगों का एक छोटा सा काम सोशल मेडिया में देखा वो गाउं में से सारी प्लास्टिक इखटा करकर के नदी के तट में ले जाते हैं अलकडी वकडी ला करके उस प्लास् और और वे ब्लाक बड़ी महातरा में बहते हैं विमिन सेविक की महलाएं कर रही है का मैं कच्रे की सफाय भी कर रही है और उसका नई प्रोडुक्न के वाजार में में बेच रही है विकास और परियावरं के बीच एक संतुलन बना कर आगे भढ़ने की नीति पर सरकार काम क साथ संतुलन की जब हम बात करते हैं तब बिजली का एक महत्पपुन रोल है बिजली कैसे पैदा होती है और कैसे इस्तमाल होती है इसका परियावारन पर सीधा प्रभाव करता है जब बिजली पैदा करने की बात आती है तो आज कोईले और गैस जैसे पारमपारिक तरीकों क साथ सोलार एनर्जी समय तमाम दूसरे माध्यमों से बिजली बनाने पर भी जोड दिया जा रहा है इंट्रनेशनल सोलार एलाइस के जरिये तो हम ना सिर्फ भारत में बलकि पूरे विश्व में सौर उर्जा का प्रचार प्रचार कर रहे हैं आज खेती में सोलार पंप से लेकर उद्योग धंदा दप्तरों के में सौर उर्जा के इस्तिमाल पर काफी प्रगति हो रही है इसके अलावा देश की गलियों घरों और दप्तरों में LED बल्प की रोशनी सुलिश्षित करने से बिजली की बच्चत हो रही है और मुझे प्रसंता है कि अब देश के रेल्वे स्टेशन LED बल्प से जग बंगाने लगए है अब लक्स यह है कि आने वाले दिनों में रेल्वे की हर बिल्डिंग और रेल्वे प्रेयर क्वार्टर में भी सत्प्रतिशत LED बल्प लगाए जाए रेल्वे नहीं हमारे पॉट्स भी ग्रीन होते जा रहे हैं LED लाइट्स को बढ़ावा दे रहे हैं परियावरण की चिंता स्वच्च भारत स्वच्च भारत के मिशन से जुड़ी हुई है दुआ मुक्त रसोई भी इसी व्यापक वीजन का हिस्सा है आज मैं इस मंद से देश के उन पांच करोड गरीब परिवारों को बढ़ाई देता हूँ उन माताओं बहनों को बढ़ाई देता हूँ जिनको धुए से मुक्त मिली है हिंदुस्तान में इतना बढ़ा काम इतने समय में हो सकता ही अपने आपने का जुबा है हमारे देश में समा सो करोड जनसंग्या है और करीब-करीब 25-26 करोड परिवार है इन 25-26 करोड परिवार में पांच करोड परिवारों को गहस का चुला इतने कम समय में पहुचाना यह अपने आप में अब हिसाब लगा सकते हैं कि तेज गती से काम होता है तो कितना पनाव आता है साथ्यों आज दिन पर किसान भी होंगे टेक्लिशन भी होंगे गवर्मेंट के अफसर भी होंगे आप सम मिलकर के बायो फियल को लेकर चर्चा करने वाले हैं उससे जुड़ी चुनावतियों पर विचास करने वाले हैं तिसान की जो रोजमरा की प्रक्टिकल प्रॉब्लिम से उसकी चर्चा करने वाले हैं और मुझे विश्वास है कि इसे सवासो करोड देश्वासों की उर्जा जुरूरतों और खेती को लापकारी बनाने के लिए अनेक नए सुझावाएंगे अनेक नए रास्ते बनेंगे बायो फ्योल से बड़लाव की कुरांती घर घर से सरकार के प्रयासाओंसे नहीं पहुँच पाएगी इसमें हमने हमारे चात्रों को हमारे शिक्षकों को हमारे वज्जानिकों को हमारे उद्यमों को उद्यम्यों को याने एक प्रकार से जन भागी जादी से जन अंदोलन का रूप हमको देना पड़ेगा मेरा यहां मौजुद जो राज्यों के प्रतिनिती आये हैं उनसे भी आग रहे कि देश के गाउं गाउं तक बायो फ्यूरल के लाब पहुंचाने के लिए अपने स्करपर भी अतिरिक्त प्रयास करें और में विश्वास है कि बायो फ्यूरल के दिशा में भारत ने जो इनिशिएटिव लिए हैं और विश्व आज बायो फ्यूरल डे मना रहा है तब भारत क्लोबल वार्मिंग से चिंतित विश्व को एक विश्वास देने का सामर्त रखता है भारत के इन कदों के आज पूरे विश्व में सराना हो रही है भारत के नीतियों और योजनाओं को विश्व बड़े गवर्ण से देख रहा है और उसमें आज का ये प्रयास नई उर्जा भरेगा दिशा को और दिख्ष्पस्ट करेगा और गती तेज करेगा इसी विश्वास के साथ इस सफल योजना के लिए मैं आप सब को रदे से बहुत बहुत शुक्तामनाई देता हूँ धन्यवाद